नमस्कार दोस्तों और पशुपालक भाइयों, आज हम बात करेंगे कि पशु का दलिया किस प्रकार से तैयार करें और इस दलिए को खिलाने से पशु का दूध की मात्रा बढ़ाए, इसके साथ में दूध में फैट की मात्रा बढ़ाए और घी की मात्रा बढ़ाए। तो दोस्तों ये दलिया पशु को कब देना चाहिए इसके बारे में भी मैं बता दूं, जैसे कि यह दलिया पशु को खिलाना चाहिए ब्याने के 10 से 15 दिन बाद में। जब पशु ब्याता है तो उसके 10 दिन बाद में खिलाना चाहिए और किस प्रकार से तैयार करना है इसके बारे में भी बताएंगे इस वीडियो में। इस प्रकार का दलिया बनाने के लिए सबसे पहले आवश्यकता होती है गेहूं की, जो कि गेहूं को दलिए के रूप में पीस ले। और इसके बाद में आवश्यकता होती है 100 ग्राम मेथी की और इसके साथ ही आवश्यकता होती है 50 ग्राम अजवाइन की और इसके साथ ही आवश्यकता होती है असालिया की, 100 ग्राम असालिया या असालू और 20 ग्राम हल्दी की और 250 ग्राम गुड़ की, 100 एम एल तेल की, जिसमें आप ले सकते हो सरसों का तेल ले सकते हो। दोस्तों मेथी में जैसे कि कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस की सभी मिनरल्स की अच्छी मात्रा पाई जाती है। इसके साथ में अजवाइन में भी मिनरल्स की अच्छी मात्रा पाई जाती है। और जो असालिया होती है, असालू होती है, उसमें कैल्शियम, फास्फोरस की अच्छी मात्रा पाई जाती है, जिससे कि दूध में काफ़ी वृद्धि होती है। और हल्दी में एंटीबायोटिक गुण पाए जाने की वजह से पशु बार बार बीमार नहीं होता है। और गुड़ गुड़ मिलाने से जो आप खिचड़ी बनाते हो या दलिया बनाते हो पशु के लिए तो उसमें स्वाद आ जाता है। और पशु को तेल देने से क्या होता है कि जो कि मिनरल होते हैं उसकी कमी होती है तो वो भी पूर्ति हो जाती है तेल से। तो अब शुरू करते हैं जैसे कि इसको किस प्रकार से बनाना चाहिए। सबसे पहले तो जो बनाने की विधि होती है, आप जैसे कि आप आवश्यकता अनुसार किसी भी बर्तन में बना सकते हो। सबसे पहले पाँच से छः लीटर पानी लें, पानी में गेहूं का दलिया मिला लें और इसे मिलाने के बाद में धीरे धीरे सारी चीज़ें इसमें मिला दें, जैसे कि मेथी, अजवाइन, असालिया और हल्दी, गुड़, तेल, सभी चीज़ें मिला के अच्छी तरह उबाल लें। उबालने के पश्चात ये सब पूरा एक जगह हो जाता है, यानी खिचड़ी की तरह बन जाता है। तो उसको हटा दे, उबालने से हटा दे और फिर पशु को ठंडा होने पर खिलाएं। तो इससे पशु में अच्छी प्रकार से दूध की मात्रा बढ़ती है और पशु स्वस्थ रहता है। और दोस्तों याद रखिए कि यह जो दलिया तैयार किया जाता है यह पशु को, प्रेग्नेंट पशु को नहीं देना चाहिए। जो पशु ब्याता है उनके लिए अच्छा होता है।